Hello welcome back again to Facility Zone और आज हम शेयर करेंगे आपको एक और न्यू हाउस प्लान। ओके, सबसे पहले बात करेंगे इसके फ्रंट की। इसका जो फ्रंट है वो है 41 इकतालीस फीट और इसकी डेप्थ की बात करें तो है 75 पिचहत्तर फीट। ओके, तो इसका बॉक्स बनाते हैं तो इकतालीस बाई पिचहत्तर का एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है। इस प्लॉट में कोई रेंज नहीं है। ओके, देन अब मैं आपको इसकी मोटी मोटी रिक्वायरमेंट बता देता हूँ। ये एक 2BHK set बनना है और जो भी इसके साथ नेसेसरी रिक्वायरमेंट है वो सभी रहेंगी। तो इसकी डिटेलिंग अब हम शुरू करते हैं। इसको जूम करते हैं फर्स्ट, इतना बहुत है। तो ये हमारी बाउंड्री वॉल है जो आप देख रहे हैं, और इस बाउंड्री के वो वॉल के बाद आपको यहाँ पे मेन गेट मिल जाता है। और मेन गेट्स के बाद आपको ये वाला जो आप पूरा एरिया देख रहे हैं ये पूरा ओपन रहेगा। ये इसकी जो लेंथ है यहाँ तक ये पूरी 17 फीट है। तो इकतालीस बाई सत्रह का ये पूरा प्लॉट यहाँ तक ओपन है। लेफ्ट साइड में आप जो है यहाँ पे लैंडस्केपिंग कर सकते हैं और राइट साइड में ये पूरा आपका पोर्च रहेगा। ओके, देन इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप जो डी देख रहे हैं ये रहेगा हमारा डोर ड्राइंग रूम के लिए। तो 12 बाई 16 फीट का ये हमारा ड्राइंग रूम रहेगा, 12 बाई 16 फीट, ठीक है। और ड्राइंग रूम से भी हमने एक डोर दिया है टॉयलेट के लिए, साढ़े पाँच बाई साढ़े दस फीट की ये टॉयलेट रहेगी। ओके, देन ये तो हो गया ड्राइंग रूम के थ्रू एंट्रेंस। जो हमारा मेन एंट्रेंस है वो रहेगा यहाँ पर से, मिड से। मिड से जो आपको एंट्रेंस मिलता है सबसे पहले आपको मिल जाता है डबल हाइट लॉबी सत्रह बाई अठारह फीट की। ओके, इस लॉबी से ही आपको एक ओपनिंग मिलती है ड्राइंग रूम के लिए, ठीक है। और बाहर से भी एक डोर है ड्राइंग रूम के लिए। मान लीजिए आपके गेस्ट आते हैं ड्राइंग रूम के थ्रू और आप उन्हें लॉबी में लेके आना चाहते हैं तो उसके लिए एक ऑप्शन है, ठीक है। देन इस लॉबी से कनेक्ट है एक पूजा रूम, चार बाई छः फीट का साइज है इस पूजा रूम का। ओके, देन इसके बाद यहाँ से हमने दे रखा है एक डोर और इस डोर से कनेक्ट है आपका एक बेडरूम, साढ़े बारह बाई सोलह फीट का ये बेडरूम कनेक्ट है, ठीक है। इसमें लेफ्ट साइड में रहेगा आपका बेड, राइट साइड में रहेगी आपकी एलसीडी यूनिट, क्लियर। और एक वार्डरोब दी गई है इसमें, ठीक है। देन इसके साथ जो रिक्वायरमेंट थी हमें ड्रेसिंग प्लस टॉयलेट अटैच करना था, तो ये डोर अटैच किया है हमने यहाँ से ड्रेसिंग के लिए। साढ़े पाँच बाई सात फीट का ये एक डोर दिया है। ओके, इसके बाद इसी से अटैच किया एक डोर टॉयलेट के लिए, साढ़े पाँच बाई साढ़े दस फीट का हमने ये टॉयलेट अटैच किया है, क्लियर। इससे आगे बढ़ते हैं।
जो स्टेयरकेस है वो हमने दिया है सेंटर से, आर्क में रहेगा ये हमारा स्टेयरकेस, ठीक है, जो कि काफ़ी इस लॉबी को जो है खूबसूरत बनाता है। देन अब बात करें कॉमन टॉयलेट की, तो कॉमन टॉयलेट को जो है हमने एक प्राइवेसी में दिया है। यहाँ से एक डोर आएगा, आप चाहें तो यहाँ पे ओपनिंग भी छोड़ सकते हैं और साढ़े चार बाई नौ फीट का यहाँ पे ओपन रहेगा और ओपन से कनेक्ट है आपका टॉयलेट साढ़े चार बाई छः फीट का। आप इसका साइज़ घटाया बढ़ा सकते हैं, ये आपके हाथ में है। ओके, देन इसके बाद आ जाती है आपकी किचन। लॉबी से एक डोर आएगा और आठ बाई तेरह फीट की अप्रोक्स ये किचन रहेगी। किचन से एक स्टोर भी दिया गया है पाँच बाई चार फीट का और किचन से ही एक जो है सेकुलरी दी है हमने छः बाई पाँच फीट की, ठीक है। इससे भी एक डोर बाहर के लिए दिया है हमने, जो हमारे पीछे लैंडस्केपिंग है या वॉशिंग एरिया है वहाँ पे जाने के लिए, ठीक है। ये पूरा एरिया जो है ओपन रहेगा, आप यहाँ पे वॉशिंग एरिया और जो है लैंडस्केपिंग एरिया रख सकते हैं। क्लियर। देन जो हमारा सेकंड डोर है वो, वो डोर है ये देगा आपको एस एस बेडरूम टू में। तेरह बाई चौदह फीट का रहेगा हमारा ये बेडरूम। ओके, इसके साथ भी सभी रिक्वायरमेंट है, लाइक एक कनेक्ट है आपका स्टोर रूम सात बाई सात फीट का, दूसरा कनेक्ट है आपका ड्रेसिंग सात बाई छः फीट का और तीसरा इस ड्रेसिंग से कनेक्ट है टॉयलेट नौ बाई पाँच फीट का। ओके, तो ये प्लानिंग काफ़ी जो है बढ़िया निकल कर आ रही है। एक्चुअली प्लॉट साइज भी बड़ा है बट रिक्वायरमेंट भी फुल्ली वेंटिलेटेड है। तो इसमें अब हम वेंटिलेशन चेक करते हैं। इस बेडरूम में फ्रंट में विंडो है तो उसका वेंटिलेशन यहाँ से है। टॉयलेट में भी वेंटिलेटर फ्रंट में है, वेंटिलेशन फ्रंट से है। ड्राइंग रूम में भी फ्रंट में विंडो है तो इसका वेंटिलेशन भी फ्रंट से है। क्लियर। लॉबी की बात करते हैं तो लो दो लॉबी में दो विंडो दी गई हैं और राइट साइड में ओपन है तो इसमें फुल्ली वेंटिलेशन है। राइट साइड में आप देख रहे हैं ये पूरा ओपन एरिया छूटा हुआ है और किचन में राइट साइड में ही विंडो है तो किचन का भी वेंटिलेशन यहीं से है। और आगे बढ़ें तो टॉयलेट और सेकंड बेडरूम में दोनों में भी वेंटिलेशन है क्योंकि बैक साइड में भी ओपन छूटा हुआ है। वेंटिलेशन की इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर आपके पास ये प्लॉट है इस साइज़ का तो आप इससे रेफरेंस लें, बाकी आपके पास डिफरेंट है तो आप डिफरेंट के लिए भी प्लानिंग डिज़ाइनिंग करा सकते हैं। Okay, and thanks for watching Facility Zone. Take care and bye bye.